हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब ठीक होंगे। फ्रेंड्स, आपके चेहरे पे भी सालों पुरानी झाइयाँ आ गई है, पिंपल्स के बहुत ज़्यादा दाग हैं, आपके चेहरे पे बहुत ज़्यादा पुरानी से पुरानी अगर झाइयाँ हैं उसे ठीक करना चाहते हैं तो आज का वीडियो आप ही के लिए है। आपके चेहरे पे जितनी भी पुरानी झाइयाँ हैं वो तो दूर होगी, साथ में आपके चेहरे पे पिंपल्स के दाग हैं तो वो भी चले जाएंगे। बहुत अच्छी रेमेडी है, इसे बनाना बहुत आसान है, लगाना बहुत आसान है। अगर आप इसे नाइट में लगाते हैं तो धीरे-धीरे आपके चेहरे की प्रॉब्लम जो है वो दूर हो जाएगी। तो चलिए फटाफट से देख लेते हैं इसे किस तरह से बनाना है, किस तरह से लगाना है। तो इस रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले मैं यहाँ पे ले रही हूँ घी, जो कि गाय का शुद्ध देसी घी है और मैंने घर पे इसे बनाया है। बहुत अच्छा घी रहता है हमारे चेहरे के लिए। अगर आपके चेहरे पे बहुत ज़्यादा झाइयों की प्रॉब्लम है तो इस रेमेडी को आप यूज़ करना। तो मैंने यहाँ पे आधा चम्मच जो घी है उसको गर्म कर लिया है। आपको घी को गर्म करना है और आधा चम्मच ही लेना है, क्योंकि अब ठंड आ चुकी है, थोड़ी थोड़ी हल्की हल्की सर्दी है, तो उसकी वजह से गाय का घी जो है जम जाता है। तो यहाँ पे मैंने आधा चम्मच घी जो है गर्म करके लिया है। उसके बाद यहाँ पे मैं ले रही हूँ थोड़ी सी कस्तूरी हल्दी। अगर आपके पास कस्तूरी हल्दी नहीं है तो आप किचन वाली हल्दी भी ले सकते हैं। हल्दी भी हमारे चेहरे के दाग धब्बों पे बहुत अच्छा काम करता है और घी जो है वो भी हमारे चेहरे की जितनी भी झाइयाँ हैं उसे दूर करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। उसके बाद यहाँ पे मैंने थोड़ा सा शहद लिया है, तीन से चार बूंद आपको शहद लेना है, इससे ज़्यादा नहीं लेना है। उसके बाद अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है। एक से दो मिनट आपको अच्छे से मिक्स करना है। जब आप मिक्स करेंगे तो इस तरह से ये सीरम की तरह बन, तो थोड़ी देर अच्छे से इसे मिक्स करेंगे तो आप देख सकते हैं इसके अंदर हल्दी और शहद जो है घी के अंदर अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। और इसे आपको पूरे चेहरे पे लगाना है। रोज़ रात में सोने से पहले आपको लगाना है और थोड़ी देर के बाद ये फिर से जम जाएगा, क्योंकि अभी थोड़ी सर्दी आ चुकी है उसकी वजह से। तो आपको इसे पूरे चेहरे पे लगाना कैसे है वो देख लेते हैं। उससे पहले फ्रेंड्स, आज का वीडियो अगर थोड़ा सा भी पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन पे भी प्रेस करें ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूं उसे आप सबसे पहले देख पाएँ। तो चलिए इसे फटाफट से पूरे चेहरे पे लगा लेते हैं। तो फ्रेंड्स, इसे लगाने से पहले अपने चेहरे को अच्छे से साफ करना है और नाइट में इसे लगाना है। जहाँ जहाँ आपके चेहरे पे झाइयाँ हैं वहाँ पे इसे लगाना है, पूरे चेहरे पे इसे नहीं लगाना है। आपके चेहरे पे जहाँ जहाँ झाइयाँ हैं वहाँ पे इसे लगा ले, जैसे वीडियो में मैं बता रही हूँ बिल्कुल वैसे इसे लगा लेना है और पूरी नाइट के लिए इसे ऐसे ही रखना है लगा के। इससे आपके चेहरे पे धीरे धीरे झाइयाँ चली जाएगी। आप देख सकते हैं ये थोड़ा सा जम चुका है क्योंकि अभी थोड़ी सर्दी है तो उसी वजह से। तो आप क्या करें, इसे पूरे चेहरे पे अच्छे से लगा लें। जहाँ जहाँ झाइयाँ हैं, अगर आपके पूरे चेहरे पे तो पूरे चेहरे पे लगा लें और कहीं कहीं पे तो आप जहाँ जहाँ झाइयाँ हैं वहाँ पे इसे अच्छे से लगाएं और लगाने के बाद इसे पूरी नाइट के लिए ऐसे ही छोड़ देना।
तो फ्रेंड्स, पूरी नाइट आपको ऐसे ही लगा के रखना है और सुबह गुनगुने पानी से अपने चेहरे को धो लेना है। बहुत अच्छी रेमेडी है। अगर आपके चेहरे पे बहुत ज़्यादा झुर्रियाँ आ गई है तो आंखों के आसपास अगर झुर्रियाँ हैं तो वहाँ पे भी इसे लगा सकते हैं और इसे लगा के पूरी नाइट रखना और सुबह अपने चेहरे को धो लेना है। धीरे धीरे आपके चेहरे पे जितनी भी झाइयों की प्रॉब्लम है वो ठीक होने लगेगी। थोड़ा सा टाइम लगेगा लेकिन आपको इसे यूज़ करना है रोज़ नाइट में, तो धीरे धीरे जो भी प्रॉब्लम है आपके चेहरे की वो जाने लगेगी। चाहे jhaiya आपकी पुरानी से पुरानी हो लेकिन थोड़ा टाइम लगेगा, चली जाएगी। आप देख सकते हैं मैंने पूरा लगा लिया है। तो आप भी इसे ट्राई करें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।